दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकें धर्म और परंपराओं की देव भूमी भारत अपने धार्मिक स्थलों की खुबसूर्ती और उनकी खासियत के लिए जाना जाता है लेकिन भारत का पडोसी देश नेपाल जो कभी विश्व का एक मातर हिंदू राष्टर रहा है वे भी इस मामले में पीछे नहीं है लिच्वी समराट के शासनकाल में राजा हरी दत्वर्मा ने नेपाल की उची पहाडी की चोटी पर चंगू नारायन मंदिर का निर्मान करवाया था चंगू नाम के गाउ में स्थितिये मंदिर 325 इस्वी में बनाया गया था जो चंपक के पेड़ों के घने जंगल से घिरा हुआ है चौथी शताबदी में बनाएं गए इस मंदिर को विश्णू जी के सबसे प्राजीन मंदिर के तौर पर जाना जाता है नेपाल की प्रसित पेगोड़ा शेली में बने इस मंदिर को सन 1702 में दोबारा बनाया गया था क्यूंकि एक भीशन आग में पहले का बना हुआ मंदिर पूरी तरह जलकर नश्ट हो चुका था इस मंदिर में शीर सागर में नाक शया पर लेटे विश्णू भगवान की प्रतीमा है जो अदिवित्य है जंगू नारण मंदिर के विशाल प्रांगर में प्रोद्राक्ष के वरिक्ष भी लगे हैं और इस मंदिर का महत्व इस बात से आसानी से लगाया जा सकता है कि युनेसको ने इस मंदर को वर्ल्ड हेरिटेट साइट में शामिल कर दिया है स्थानिय लोगों के पीच इस मंदर के निर्मान से जुड़ी एक कहानी बहुत प्रचलित है जिसके अनुसार प्राचीन समय में एक गाउवाला सुधर्शन नाम के एक ब्रामिन से एक ऐसी गाए लेकर आया था जो बड़ी मातरा में दूद दे दी थी गाउवाला चंगू गाउव में अपनी गाए को चराने लेकर गया और घास चरते चरते वे गाई एक पेड़ की छाओ में चाकर खड़ी हो गई शाम के समय जब गाउवाला अपनी गाए को लेकर घर गया और दूद निकालने लगा तो गाए ने बहुत कम मातरा में दूद दिया बहुत दिनों तक ऐसा ही चलता रहा जिस कारण वे गाउवाला बहुत परिशान रहने लगा एक दिन वे उस ब्रामेंड के पास गया और उसे सारी बात बताई गावाला और ब्रामेंड गाएं को लेकर उसी जंगल में गए और छुपकर वहां ये देखने लगे कि जब वे गाएं उस पेड़ के नीचे आराम करती है तब वास्तव में होता क्या है वहाँ पर दोनों ने जो देखा वे बहुत ही चौका देने वाला था क्यूंकि एक बालक गाएं के पास आकर उसका सारा दूद पी जाता था दोनों को लगा कि वे कोई शैतान है और वे पेड़ उसका घर है इसलिए ब्रामन ने उस चंपक के वरिख्ष को ही काट डाला पेड़ काटने के बाद वहाँ से इनसानी खून बहने लगा और दोनों ये सोच सोच कर रोने लगे कि उनके हाथों किसी की हत्या हो गई है इतने में भगवान विश्णू प्रकट हुए और बोले कि उन्होंने कोई पाप नहीं किया है बलके स्वैम विश्णू को एक शराब से मुक्ति दिलवाई है जो उन्हें तब लगा था जब गलती से उन्होंने सुदर्शन के पिता की हत्या कर दी थी सुदर्शन और उस गावाले को जब ये सारी कहानी पता चली तो उन दोनों ने उस स्थान को पवित्र स्थान मान कर पूजा करना शुरू किया और फिर वहाँ पर एक मंदिर का निर्मान करवाया आज भी सुदर्शन नामक ब्रामेन के वन्शज इस मंदिर में पुजारी है और उस गावाले का परिवार इस स्थान की रक्षा करता है दोस्तों आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माधियम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्द ही आप से अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजास्त दीजिए